आप देख रहा हैं आपका अपना YouTube चानल Cyber Tech Campus नवादा आज की इस वीडियो में हम लोग सिखेंगे Graduate Calculations Tally Prime के अंदर इससे पहले कि हम लोग Tally Prime में Graduate Calculations के लिए कैसे कहां क्या पेहड बनना है वो जाने उससे पहले हम लोग जानते हैं कि Gratuity Actually होता क्या है देखिए Gratuity जो है वो एमाउंट है जो किसी भी Impli को Implier तब देता है जब Impli जो है जिस Company में काम कर रहा है उसमें पांच या उससे ज़्यादा साल तक काम कर चुका है मतलब साथ महिने तक कम से कम साथ महिने तक उसने काम किया है तभी और तब सिर्फ तभी Gratuity के लिए वो Impli हगदार होता है और यह जो है उस Impli को या तो Retirement का वक्त मिलता है या जब वो और्गनाज़शन को छोड़ता है तब मिलता है इसके लिए जो नियम है वो है पेमेंट ऑफ Gratuity Act 1972 यह साफ बताता है कि उसी Impli को Gratuity Amount दिया जाएगा जो कम से कम जिन्होंने पांच साल कम्प्लीट किया है किसी भी और्गनाज़शन में बतार Impli इसके कैलकुलेशन का देखिए दो तरह का फर्मूला है अगर अगर जो है Impli under the Act है तो उस केस में जितने साल तक काम किया है नंबर ओफ इयर्स इन्टू बेसिक प्लस डिये इन्टू 15 जहां 15 जो है न वो महिने का वो 15 दिन है जो Gratuity Period होता है अप्लाई होगा by 26 ठीक है और अगर Impli नहीं अकवर्ड तो उस केस में जो by 26 है वो by 30 हो जाता है बस यह छोटा सा एक नियम है ठीक है नंबर ओफ इयर्स यहां पे अब जितना साल पुराना होगा Gratuity का इमाउंट उतना बढ़ता चला जागा तो इसको कैसे हम लोग करेंगे टैली प्राइम के अंदर आये देखते हैं देखें यहां पर पहले आप लोग बहुत ध्यान से देखेंगे यहां पर मैंने बहुत सारा पेहिट्स बना के रखा है मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं यहां पर मैंने पेहिट्स बनाया है जैसे मैंने बेसिक बनाया है यह बना लिया है और यह इस आई वगड़ा कभी सारा सिस्ट्रम है अभी मैंने डिफाइन कर लिया है देखो यहां पर फर्दीन अख्तर की अब उसी तरह से अभी इसमें जो है सोहन की भी सेलरी है इसमे अभी घ्रैटि अप्लिकेबल नहीं है जैदखान की भी सेलरी थी मैंने---- यहां पे आपको मैं दिखाना चाहता हूँ वाउचर में जाके मैंने अटेंडनेस भी बना लिया है ठीक है और मैंने इसका पेमेंट भी कर दिया है लेकिन अभी चुकी एक ग्रैचुटी अपलेकेबल नहीं है तो अगर आप ग्रैचुटी का रिपोर्ट देखते हो जिसके सब्सक्राइब ऊ है उसके लिटो नरीक नहीं हुआ है क्यूंकि ग्रैचुटी को हम लोगों ने अभी enable किया ही नहीं है एक normal way में imply को basic da hra वगड़ा यह as a payment मिल रहा है तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि कैसे ग्रैच्विटी पेहट हम लोग बनाएंगे ग्रैच्विटी पेहट बनाने के लिए हम लोगों को जाना है create में और यहां पे पेहट्स option को select करके इंटरप्रेस करना है अब यहां पे suppose मैंने ग्रैच्विटी नाम से एक पेहट बनाया देखे इसके लिए लिस्ट आफ पेहट्स में यहां देखो ग्रैच्विटी नाम का एक option ही अलग से available है इसको इस option को आपको select कर लेना है अभी यहां पे यहां बहुत ध्यान देने वाली बात है देखो दो तरह के नियम है एक नियम कहता है कि अगर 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 कवर्ड नहीं है तो 30 होगा तो मैं कवर्ड के लिए ही लेके चल रहा हूं तो यहां पे मैं 26 डालता हूं अगर आपके केस में इंप्लाई कवर्ड नहीं है लेकिन अगर उसके बावजुल वह एलेजिबल है ग्रेचुटी के लिए तो जहां पर मैंने 26 दिया है वहां पर आपको 30 डाल देना है अभी यहां 26 मैंने डाल दिया लेकिन ध्यान रहे कम से कम 5 साल पुराना होना चाहिए इसका मतलब ह जो है एलेजिबल डेज फोर ग्रेचुटी बिल्कुल भी नहीं है जीरो है जबकि 61 से 120 यह 15 डेज है देखो यहां पर मैंने फर्मूला में बताया है यह 15 डेज यह 15 डेज जो होता है वह ग्रेचुटी के लिए कैलकुलेशन अप्रेड है उसी दन से 121 से जादा महीने अग प्रेच करना ही है इंप्लाई को अब यहां पर अभी एक ऑप्शन आ रहा है सेट अबलिक अल्टर इंकम टैक्स जिटेल्स फिलाल हम लोग इसको नो रखते हैं जब इंकम टैक्स के बारे में हम लोग बताएंगे तो जानेंगे कि इसका किस पर क्या इफेक्ट पड़ता है फिलाल इसको नो रखना है यहां से हम लोग इसे एकसेट कर लेते हैं ओके लेकिन अब आपको अल्टर में आना अब जो है देखो यहां पर मैंने साफ बताया है कि कैलकुलेशन में बेसिक और डिये यह दो पेहट्स का इस्तमाल होता है ग्रैचुटी कैलकुलेशन के लिए तो आपको इन दो पेहट्स को जो आपने अल्री बना के रखा है उसको अल्टर करना होगा अगर आपने नहीं बनाया है तो आप क्रियेट के समय में फ्रेश क्रियेट कर लेना कैसे यहां पर मैं बता रहा हूं मैं अल्टर करके आप लोगों को बता दे रहा हूं यहां पेह को एक छोटा सा उप्षिन है यूज फोर कैल्कूलेशन ऑफ ग्रैचुटी ये डिफॉल्ट नो होता है इसको आपको यस कर लेता है ठीक है उसके बार कंट्रोले बाकी का डिटेल्स ये जैसे मैंने पिछले वीडियो से बनाया है आप लोगों को पता ही होगा वह आप लोग यस कर लिखते हैं बाकी जैसे पिछले वीडियो से मैंने बताया था उमीद करता हूँ आप लोगों ने देखा वोगा वैसे है आप लोगों को कर लेना है ओके अब बात आती है कि कैसे आप सैलार डिफाइं करूंगे क्योंकि देखो अभी तक जो मैंने सैलार करनी है तो वैसे ही इंप्लाइ में इसको एक्टिवेट करना है जो कम से कम पार साल कुराना हो तो मैं यह मान के चल रहा हूं कि मेरे यहां जो भी इंप्लाइ है वो सारे के सारे करने पांच साल से उपर ही उन्होंने काम किया है तो मैं अल्टर में जाता हूं यहां से डिफाइन सेल्री आप्षण को सेलेक करके इंटर परिस करता हूं पहला इंप्लाइ मेरा है फरदीन अखतर इसको मैने अल्यश शाय जिए पछ पंग सो और यह एच यही यहां चलो ग्रैचुटी को हम लोग एड़ कर लेते हैं यह मान के कि फर्दीन अख्तर जो इंप्लाई है मेरे यहां जिसका इंप्लाई कोड़ E002 है वो पांच साल से पुराना है ज्यादा काम किया हुआ है उसी डंग से सोहन सिंग को भी मैं मान लेता हूं कि यह भी दो 17 15 साथ महिने से उपर इसने काम कर रखा है मेरे यहां चलो इसमें मैंने ग्रैचुटी को अड़ कर लिया यह भी पुराना है ठीक है 5 साल से अभी प्ले से आप टुकी वाउचर एंटी कर हो यहां पर पेज़ूप करके मैं दिखा देता हूँ यहां पर यह 31 माई तक का की वाउचर एंट्री की विए इसकी तो आपको अलग से एंट्री कर ली नहीं है अगर आप आपने एंट्री नहीं कियोगी तो आप पेरोल के एंट्री कर लेना यहां देखो एफेक्ट क्या होगा अब हम लोग देखते हैं इसका इफेक्ट डिस्प्ले मोर रिपोर्स में आओ चुकि यह जो है यह तो अट टाइम ऑफ रिटार्मेंट मिलेगा तो इसके लिए अलग से ऑप्शन है स्टैचिर रिपोर्ट में आपको आना है और देखो यहां पर नीचे ग्रैचुटी नाम का एक ऑप्शन है आप यहां पर क्लिक करो यहां पर देखो यह कैटेगरी वा इस तक का जो इसका ग्रैचुटी एमाउंट है वो देखो आप फर्दीन का 370 रुपया 18 पैसे है उसी रंग से सोहन सिंग का भी 302 रुपय 87 पैसे अगर आप चाहते हो नहीं में इंप्लाइवाइज देखो तो देखो यह 5 बटन है इंप्लाइवाइज के लिए आप उस प चाहता हूं कि एक अप्रेल 2022 से लेकर के 31 मार्च 2022 तक पूरे 10 साल का ग्रैचुटी एमाउंट दिखाओ तो यह साफ यहां पर दिख रहा है कि सी ग्रैचुटी एमाउंट क्या होगी यहां पर कैलकुलेशन देखे आ अगर आप यहां से तिल डेट तो अभी के डेट तक टैली प्राइम के अंदर और बहुत आराम से उसके विपोर्ट को जेनरेट कर सकते हों उमीद करता हूं कि अब आप लोग भी टैली प्राइम में ग्रैचुटी के कॉंसेप्ट को एनेबल कर सकोगे उसके फर्मूला को आप लोग लिख लेना उमीद करता हूं वीडियो ताकि उस ट्रापिक पर मैं वीडियो बना सकूँ वीडियो के लाश्ट तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया थैंक्स थैंक्स अलोट